आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि हम जो भी न्यूज़ अपडेट करें वो सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन बार में पहुंच सके और आप उसे सबसे पहले देख सके। समुद्र का किनारा, मुंबई का नज़ारा, हमारे दिल को लगता है बड़ा ही प्यारा। तुम्हारे शहर का मौसम बड़ा ही सुहाना लगे, मैं एक शाम चुरा लूँ अगर बुरा ना लगे। दोस्तों, अभी हम मौजूद है मुंबई के one of the famous spot Girgaum Chowpatty पर और यहाँ पर एक बहुत ही शानदार viewingdeck बनाया गया है। इससे पहले dadar chowpatty पर इसका निर्माण किया गया था, उसके बाद दूसरा ये viewingdeck है जो यहाँ पर girgaon chowpatty पर वालकेश्वर से लग के बनाया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ से कितना सुंदर नज़ारा दिख रहा है अरब सागर का और सामने nariman point है, पूरा एकदम ही सुंदर यहाँ पर नज़ारा दिख रहा है। और यहाँ आप दिखाइए, और यहाँ से कबूतर कितना खूबसूरत लग रहा है, पूरा कबूतर आगे आगे थोड़ा दिखाइए कैमरामैन। बहुत ही सुंदर और एक बहुत ही खूबसूरत नज़ारा यहाँ से दिखता है देखने पर पूरा। और ये कबूतर खाना जो है, यहाँ पर कबूतरों का आप देख सकते हैं कितना हुजूम पड़ा हुआ है यहाँ पर। यहाँ से हम गुजरते हैं तो जब परिंदे हमारे आसपास से उड़ते हैं तो एक बहुत ही दिलकश नज़ारा उभर कर आता है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं चारों तरफ आप कितना सुंदर नज़ारा दिख रहा है, पूरा समंदर अरब सागर का। और आप यहाँ पर देख सकते हैं घास यहाँ से अच्छे से प्लांट वगैरह भी लगाया गया है, पौधे वगैरह भी लगाया गया है। और इसका उद्घाटन कल उद्धव ठाकरे पर्यावरण मंत्री आदित्य ठाकरे द्वारा किया गया। और आप देख सकते हैं चारों तरफ इसका जो सरफेस है, इसका जो एरिया है, यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत पौधे लगाए गए हैं, प्लांट लगाया गया है। और ये यहाँ पर कम से कम चार से पाँच सौ लोग तो आराम से आ सकते हैं, उससे ज़्यादा भी आ सकते हैं कुछ भी एक साथ में। और अभी फ़िलहाल कल स्टार्ट हुआ, इसलिए यहाँ पर अभी ज़्यादा भीड़ देखने को नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों आइए हम कुछ लोगों का ओपिनियन जानते हैं, उनको यहाँ पर आकर कैसा लग रहा है और viewingdeck बनने के बाद इनको क्या ये बोलना चाहेंगे इस viewingdeck के बारे में। सर पहले आप अपना नाम बताइए।
अ, मैं नेविल कावराना हूँ। अ, मैं malabar hill असेंबली से ही हूँ और यहाँ पे ही रहता हूँ।
जी।
अ, ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया है बी एम सी ने और अ, ये मतलब जगह एकदम ओपन स्पेस और यहाँ पे लोग आ सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे से एक जो व्यू मिलता है पूरे मरीन ड्राइव का, आप देख सकते हो क्वीन नेकलेस का जो व्यू मिलता है वो बहुत ही शानदार व्यू है।
थोड़ा आगे।
और ये अ, मैं बोलना चाहूँगा बहुत अच्छा इनिशिएटिव लेके ये बनाया गया है और हमें सबको इसको क्लीन रखना है और स्वच्छ भारत का वो अ, मान के इसको क्लीनलीनेस के साथ अच्छी रीत से रखेंगे तो ये अच्छा रहेगा।
आ, सरकार से क्या अपील करना चाहेंगे कि जितने भी टूरिज्म प्लेस है ये मुंबई में हमारे, तो उसको अच्छे से डेवलपमेंट किया जाए, क्या आप कहना चाहेंगे?
आ, सरकार को मैं कहना चाहूँगा कि ऐसा नहीं करे कि इलेक्शन आने के टाइम पे ही ऐसी चीज़ें बनाए।
हम्म
मैं कहना चाहूँगा कि ये काम ऑलवेज करते रहना चाहिए। ऐसा नहीं है कि अभी बी एम सी का इलेक्शन आने वाला है चार पाँच महीने में तो उसके लिए ये सब चीज़ें बना के पब्लिक को अट्रैक्ट किया जाए, क्योंकि अभी पब्लिक बहुत अक्लमंद हो गई है।
जी, अक्लमंद हो गई है।
हाँ, पब्लिक देख रही है हर चीज़ के तुमने पाँच साल में किया क्या है, पाँच साल में आपने क्या किया है हमारे लिए, वो पब्लिक देखती है और वही मतलब मेन मायने रखता है।
जी
और बहुत अच्छी जगह है, बच्चे भी एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पे मतलब। और जो नाइट में इसका व्यू आता है, मैंने तो देखा हुआ है नाइट का व्यू भी बहुत अच्छा व्यू है, नाइट का व्यू भी मतलब आ, पहला इनिशिएटिव जो शिवाजी पार्क पे लिया गया और दूसरा यहाँ पे, हाँ, तो बहुत अच्छा इनिशिएटिव है।
जी, यहाँ पे है, सेकंड है।
और इसके लिए मैं उद्धव ठाकरे जी का अपने तहे दिल से शुक्रिया भी बोलना चाहूँगा कि बहुत अच्छा इनिशिएटिव लिया गया है और साउथ मुंबई के लिए बहुत अच्छी जगह है।
और क्या कहना चाहेंगे, और भी जितने भी समुद्री किनारे जो भी बीचेस है वहाँ पे भी ऐसा बनना चाहेंगे?
हाँ, बनना चाहिए, हर जगह पे ऐसा बनना चाहिए, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि पूरी मुंबई को ऐसी चीज़ें देनी चाहिए, क्योंकि अपने बी एम सी एक रिचेस्ट बी एम सी है।
बन बनना चाह चाहिए।
बी एम सी के पास इतना पैसा है तो बी एम सी को वो पैसे को पब्लिक के लिए यूटिलाइज़ करना चाहिए, जो बी एम सी नहीं कर रही है, ना तो वो एजुकेशन पे कर रही है ना कोई चीज़ पे कर रही है।
हम्म जी बिल्कुल।
तो ये सब चीज़ें इलेक्शन के पहले ही नहीं, इनको वैसे भी इसको देना चाहिए, पब्लिक डेवलप करना चाहिए पब्लिक के लिए।
जी, डेवलप करना चाहिए। जैसे कि अ, हमारा जो देश है, अ, हमारे देश में बहुत ऐसे खूबसूरत प्लेसेस है, बहुत सुंदर सुंदर जगह है। इसको अगर अच्छे से सरकार डेवलप करे तो ये दुबई के मुकाबले में हमारा देश आ सकता है, अगर चाहे सरकार तो।
जी
इस पर आप क्या बोलना चाहेंगे?
देखिए, माना जाए तो India is the best in the world बोले तो बाहर के लोग, विदेशी लोग भी आके इंडिया में रहते हैं और इंडिया में बस जाते हैं। इंडिया जैसा स्वर्ग कहीं और है ही नहीं।
कहीं और नहीं है।
तो इसीलिए इंडिया में ये सब गंदगी नहीं होनी चाहिए, क्लीनलीनेस रखनी चाहिए और इंडिया को एज अ होल हम सबको मिल के सुधारना है और अच्छा रखना है।
जैसे कि अ, लोग यहाँ से जो सेलिब्रिटी वगैरह है वो ज़्यादातर मालदीव्स वगैरह जाते हैं, आइलैंड। तो हमारे देश में भी एक आइलैंड है जैसे कि अंडमान निकोबार है, वहाँ की भी खूबसूरती बहुत सारे द्वीपों से मिलकर बना हुआ है। पाँच सौ कम से कम पाँच सौ द्वीपों से मिलकर वो पूरा एक द्वीप है। तो अ, इस पर आप क्या कहना चाहेंगे कि हमारे सेलिब्रिटी हमारे अंडमान निकोबार को क्यों नहीं प्रमोट करते?
पहली बात तो मैं कहना चाहूँगा कि अपने जितने भी सेलिब्रिटी है और डायरेक्टर्स है, प्रोड्यूसर्स है, ये अपने इंडिया को प्रमोट नहीं करते और दूसरी जगहों को प्रमोट करते हैं। मेरी एक उनसे पर्सनल रिक्वेस्ट है कि आप अपने कंट्री को पहले प्रमोट कीजिए, क्योंकि वहाँ पे सबसे ज़्यादा शूटिंग करिए। आउट स्टेशन जाके वहाँ पे आप शूट करके वहाँ के लोगों को कमा के देने में कोई मतलब देना इतना वो नहीं है।
वहाँ के क्योंकि एक जी डी पी का बहुत बड़ा रोल प्ले अदा करता है टूरिज्म प्लेस,
हाँ, तो India is the best tourism place. तो इंडिया में इतनी अच्छी अच्छी जगह है, उनको आप डेवलप करिए। जैसे देखेंगे तो अभी बहुत सारी जगहों को डेवलप हो रही है अभी, पर इसको अपने को हर प्लेस को डेवलप करना चाहिए, तो ही तो टूरिस्ट आएंगे और पब्लिक आएगी और इसका लुत्फ़ उठा पाएगी।
लुत्फ़ उठा पाएगी। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। तो आप देख सकते हैं इनका कहना है कि हमारे देश का जो जितने भी टूरिज्म प्लेस है उनको भी डेवलप करना चाहिए इसी तरीके से, जैसे कि दुबई का जो G D P forty six percent जो है G D P tourism place से आता है, क्योंकि उनको पता है जो वहाँ पर पेट्रोलियम का जो प्लांट है वो आगे फ्यूचर वो नहीं है, तो इसलिए वो ज़्यादातर टूरिस्ट पे काम कर रही है दुबई। तो उसके मुकाबले में वहाँ की जो जी डी पी ज़्यादातर छियालीस परसेंट वो टूरिज़्म से आता है। तो हमारे देश में भी ऐसा होना चाहिए कि जितने भी टूरिज़्म प्लेस है उसको अच्छे से डेवलप करना चाहिए और उसमें आगे फ्यूचर के हिसाब से उसको सोचकर उसको विजुअलाइज करके उसको डेवलप करके उसको रखना चाहिए, ताकि बाहर कंट्री से जो टूरिस्ट दुबई वगैरह जाते हैं वो हमारे इंडिया भी है। सो इस तरीके का हमारा देश भी होना चाहिए, हमारे देश के सरकार को सोचना चाहिए और हमारे महाराष्ट्र सरकार इसी तरीके से जितने भी मुंबई में टूरिज्म प्लेस है उसको इसी तरीके से डेवलप करे, ताकि हमारा मुंबई भी एक tourism place, top tourism place में आ सके। सो मैं ज़ीशान शेख, कैमरामैन साकिब अंसारी के साथ Lantrani News Mumbai.
आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हाँ, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि हम जो भी न्यूज़ अपडेट करें वो सबसे पहले आपके नोटिफिकेशन बार में पहुंच सके और आप उसे सबसे पहले देख सके। तो देखते रहिए Lantrani News Live.